नमस्कार दोस्तों दांतों के बदरंग होने के कारण और उन्हें दूर करने के घर्यलू उपायों के बारे में आज हम सभी अपने इस वियों में जानेंगे दोस्तों आप सभी का स्वागत है आप सब हमारे वीडियोज को निरंतर देखते आ रहे हैं सुनते आ रहे हैं इसके जिससे कि आपको सबसे पहले वीडियो जाते ही पता चलेगा आईए आज हम दांतों की देख भालक से संबंधित जानकारियां यानि कि घरिलू दवाओं के बारे में जानते हैं हर किसी की चाहत होती है सुन्दर मुस्कान और मूतियों जैसे सफे दांत लेकिन कई बार विभिन्न प्रकार के खाद्य और पेपदार्थों गलत आदतों और सफाई के अभाव के कारण दात बदरंग होने लगते हैं तो आईए आज हम जानते हैं कैसे छुटकारा पा सकते हैं सबसे पहले हम जानते हैं दोस्तों कि दांत बदरंग क्यूं होते हैं दांतों पर दाग बदसूरत लगते हैं लेकिन एक सख्त और साउधानी पूर्वक मुह की सफाई द्वारा दांतों से दाग को दूर और रोकने में मदद मिलती है दांतों में टार्टर एक चिपचिपी परत की तरह होता है जिसके कारण दांतों में बैक्टिरिया बढ़ने और दाग उत्पन होने लगते हैं इसको ठोर जमाव को वाइटनिंग उपचार के माध्यम से दूर करने की आउशकता होती है दोस्तों दांतों के बदरंग होने के बहुत से कारण होते हैं उन में से एक चाई के विभिन प्रकारों का इस्तेमाल करना होता है दोस्तों शोध के अनुसार काली हरी यहां तक कि हरबल चाय के सेवन से दांतों के इनेमल खिसकने लगते हैं और कौफी के मुकाबले ज़्यादा दाग पैदा करते हैं वाइन रेड वाइन एसीडिक ड्रिंक है इसमें मौझूद पिगमेंटेड मोलेक्यूल्स दांतों के बदरंग होने का कारण होते हैं दूसरी और हलांकि वाइट वाइन टार्क कलर की नहीं होती है फिर भी यह अपने तेज एसीडिक प्रकृति के कारण दाग का कारण बनती ह करी पाउडर का इस्तिमाल कई प्रकार के भारतिय वियंजन में किया जाता है दोस्तों वैसे तो करी पाउडर आम तोर पर गहरे नहीं होते हैं लेकिन गहरे रंग के कारण लंबे समय में दाग पैदा कर सकते हैं तंबाकू, तंबाकू में मौझूद हानिकारक निकोटीन सेहत के साथ दांतों के लिए भी बहुत नुकसान दे होता है, इसके सेवन से दातों में पीलापन और भूरे रंग जैसा जमाव पैदा होने लगता है, इसे साफ करना बोहुत ही मुश्किल होता है दोस्तों, डार्क कलर के पल्प, स्वादिष्ट सोंस जैसे सोया सोंस, टमाटर सोंस, टुमैटो प्यूरी, रिड पास्ता, रिड पास्ता सोंस, इत्यादी दांतों में दाक का कारण बनता है, आम तोर पर दांतों का एनमेल कमजूर होने के कारण आसानी से डार्क कलर के संपर्क में आ ज एनबेरी अनार और काले अंगूर एंटी ऑक्सिडेंट और पोशक तत्तों से भर पूर होते हैं इनको एक सिमा तक इस्तेमाल करना चाहिए क्योंकि दांतों के संपर्क में आने पर इसमें मौजूद तेज पिगमेंटेड मोलेक्यूल्स दांतों के एनमेल के साथ चिपक जात हैं सोडा का बहुत ठंडा तापमान दांतों में संकुचन पैदा कर उन्हें जर जरा और समवेदन शील बना देता है इसके अलावा हलके रंग का सोडा भी अन्य अमलिये खादे पदार्थों और पेये के साथ मिलाने पर एसीडिक हो जाते हैं दोस्तों अब बदरंग दां हमारे विक्तित्व की पहली चीज है जो किसी के बात करते समय या हसते समय नोटिस में आ जाती है इसलिए इनका सुंदर होना बहुत ही जरूरी होता है दोस्तों दांतों के बदरंग होने का इलाज औरल सफाई और खान पान का ध्यान रखकर किया जा सकता है तो आएए आज एसकнов dear wills कि मैं इस कुछ ढूर्ट के why ठवल रखना चाहिए सम्तोष जनक मुह की सफाई का ख्याद रखना चाहिए दोस्तों दिन में कमसे कम बार दांतों की सफाई whitening mouthwash और दिन में एक बार मूध में फ्लास करना चाहिए यह सब चीजे मुँह में टाठर और दाग से चुटकारा पाने के लिए आपकी मदद कर सकते हैं मुँँ को बैक्टिरिया फ्री रखें रात को सोते समय ब्रश न करने से दांतों में फसे बैक्टिरिया दो गुना तेजी से पनपते हैं और दांतों में धब्बे पैदा कर देते हैं इसलिए दांतों की सफेदी और दांतों के बीच फसे आहार को दूर करने के लिए नियमित रूप से रात को दातों में फ्लास के साथ ब्रश करना अत्यंत मातोपूर होता है आहार का ध्यान रखें सेब और गाज और दोनों अजवाईन के साथ मिलकर जैविक डाग को दूर करने के लिए काम करते हैं यह सलाईवा के निर्मान में सुधार कर शरीर के वाशिंग घटक के रूप में काम करते हैं यह विटामिन C से भरपूर होते हैं जो दांतों संबंधी समस्याओं और मसूडे की सूजन को रोकने में मदद करता है दांतों का नियमित चेक अप कराएं जी हां दोस्तों नियमित रूप से दांतों का चेक अप करने से आपको लंबी अवधी के दागों से छोटकारा पाने में मदद मिल सकती है बहुत से दांतों पर दाग का इलाज घर पर नहीं हो सकता है इसलिए इनसे छुटकारा पाने के लिए आपको नियमित रूप से अपने दांतों का चेक अप करवाना जरूरी हो जाता है दोस्तों हर भोजन के बाद कुल्ला करें कुछ खादे और पेपदार्थ आपके दांतों को बदरंग कर उन्हें नुकसान पहुंचा सकते हैं इसलिए कुछ भी खाने के बाद कुल्ला करना बहुत ही जरूरी होता है तांकि आपके दांतों में कुछ भी फसा हुआ ना रह जाए दोस्तों उचित ओरल सामगरी का उप्योग करें जी हां दोस्तों अच्छे से मुग की सफाई और सफेद दांत को बनाए रखने के लिए दांतों के लिए आवशक सामगरी खरीदने चाहिए दांतों के लिए इंटिटार माउथ वाश एक आवशक वस्तु है किसी को भी इसका लगातार उप्योग करने के लिए वाइटनिंग टूथ पेश्ट के साथ खरीदना चाहिए दोस्तों तो देखाए दोस्तों आप सभी ने झाहिए टू झाहिए ऑपयोझ था मुझ्क, लिए पाता है खरीजרכ खरीए भी तोस्तों – बशाने को